हेलो स्टुडेंट्स आयम अनुराग आज हम चेंज इन प्रॉफिट शेरिंग रिशो का कोश्यन नंबर 34 कर रहे हैं इसमें आपको एक बैलेंशीट दे रखिए जिसका टोटल जो है वो 8,70,000 है जिसमें आपको एसेट्स में प्रमाइसेस, मशिनरी, स्टॉक, डेटर, बैंक, लैबडी में क्राइटर, जन्जव, कैपिल तीनों की ABC की दे रखिए और उनका पहले रिशो था 3 इस्टू, 2 इस्टू, 1 फ्रम 1 अप्रिल 2017, दा पार्टनर एग्रीड तो शेर फ्यूचर पॉफिट इन दा रिशो फोर 3 इस्टू, ये इनका क्या हो गया, न्यू रिशो हो गया तो अब देखें, कोशन में आपन कुछ चीजें लिख लेते हैं पहले, साथ के साथ ये है आपका कोशन नमबर 34, पार्टनर हैं आपके A, B और C, जिनका ओल्ड रिशो आपको बैलेंचीट के उपर दे रखा है, 3 इस्टू, 2 इस्टू, 1 और इनका न्यू रिशो बैलेंचीट के नीचे आपको दे रखा है, 4 इस्टू, 3 इस्टू, 3 सही है, कोशन में कुछ नीचे बात कही गई हैं, ये कुछ अजस्मेंट्स हैं, कैता है फॉर्स अप्रम का न्यू रिशो हो गया, 4 इस्टू, 3 इस्टू, 3 इस्टू, 3 and make the following adjustments, कुछ adjustments जो हैं, वो किये गए हैं, तो हमें वो adjustment करने पड़ेंगे और इसके लिए कहता है, premises will be appreciated, और stop भी इतना appreciate हो गया, तो इसका मतलब हमें यहां revaluation account बनाना पड़ेगा, अब हम revaluation account जो है, वो इसका बना कर देखते हैं, ठीक है, तो revaluation account एक T-shape account और कुछ भी नहीं है, देखिए revaluation account, ठीक है, यह debit side, यह credit side, यह particular, यह amount, यह particular, यह amount, यह इसका format है, ओके now, revaluation का जो nature होता है, वो होता है, nominal nature, कौन सा? nominal, यानि debit all expenses, यानि debit side में हैंगे सारी expenses, और credit side में हैंगे सारी incomes, यानि debit all expenses and credit all incomes, तो point number one में लिखा है कि premises will be appreciated by 10%, तो appreciated का मतलब है बढ़ना, premises बढ़ रही है, building बढ़ रही है, तो यह आपके लिखे हो गया, फाइदा हो गया, और income credit side में लिखना है, हम क्या लिखेंगे, by building, 10% बढ़ गई है, उपर देखे बरें sheet में, premises दे रिखें, 3,00, 3,00, का 10% हो गया, आपका 30,000, ठीक है and stock by 10,000, stock भी 10% बढ़ जाएगा, stock आपको दे रहा है, assets में 120, stock बढ़ गया, आपकी assets बढ़ गई, assets बढ़ना आपके लिए फायदा है, तो buy stock 10,000, यह लोजी दो फायदे हो गए आपको, आगे लिखा है, provision for doubtful debt is to be made on data, कहता है data पे आप provision मना लो, 4% का कि आपका पैसा डू बेगा आप एक provision मनाना चाहते हैं, इससे आपकी liability बढ़ जाएगी, और liability बढ़ना आपका नुकसान है, देखो income कब होती है, जब asset बढ़ जाए, जैसे कि यहाँ बढ़ गई, यह liability कम हो जाए, यह आपके लिए फायदा होगा, expense कब होता है, जब आपका asset कम हो जाए, और liability बढ़ जाए, सही है, तो यह इसके reason होते हैं, यह reason आपको जो है, वो याद कर लेने चाहिए, revaluation account मनाने के लिए, तो liability बढ़ रही है, यह आपका नुकसान है, 2 corrosion for bed debts, 4% मनाना है डेटर के उपर, डेटर है 2,50,000, और 2,50,000 का 4% आपका होता है, 10,000, ठीक है, sundry creditors be reduced by 15,000 करता है, creditors 15,000 कम हो जाए, अब देखे, creditors कम जो होना है, वो आपके लिए क्या है, वो आपके लिए फायदा है, creditors आपके कम हो रहे हैं, liability कम हो गई, liability कम होना आपके लिए फायदा है, तो by creditors, फायदा हो गया कितने रुपे का, 15,000 का, आगे लेखता है, machinery will be depreciated by 5%, machinery 5% कम हो जाए, तो assets कम हो गई, assets कम होना आपके लिए नुकसान है, तो to machinery, और machinery उपर balance sheet में देखिए 180, 180 का 5% होता है, 9,000, ठीक है, goodwill of the firm भी valued at 48, goodwill कभी इसके अंदर आती नहीं है, तो कुल मिला कर अब इसका total कर देते, तो credit side का पहले total करते है, credit side जादा है, 30 plus 10, 40, 40 and 15, that is 55,000, तो यहां का total भी कितना आची है, 55,000 हमें balancing करना है actually, और यहां आ रहे है, 10 and 19,000, तो difference कितना रहे है, difference आ रहे है, 36,000, और इसे लिखेंगे 2 partners capital account, तीन partner हैं आपके A, B और C, इन तीनों में इसे old ratio में बाढ़ देंगे, और old ratio आपका था, 3 is to 2 is to 1, 36,000 को 3 to 2 में बाढ़ देंगे, तो यह आएगा 18, 12 and 6, inner column में बाढ़ दिया, यह आपका re-variation account का format जो है, वो आपका होता है, सही है, तो re-variation account का तो काम हो गया, अब old ratio, new ratio दे रखे हैं, तो उसके लिए हम फिर sacrifice ratio निकाल लें, अब sacrifice ratio का formula क्या होता है, यह होता है, old ratio माइनस new ratio, तीन आपके partner है, A, B and C, सही है, और इनका अपनको क्या निकालना है, sacrifice ratio निकालना है, old ratio था 3 to 1, यानि 3 by 6, 2 by 6, 1 by 6, new ratio है, 4 3 3, यानि 4 by 10, 3 by 10, and 3 by 10, ठीक है, यह अपने formula लगाए है, अब less करना है, तो LCM लेना पड़ेगा, LCM इनका क्या आएगा, 30, इन सभी का LCM क्या आएगा, 30, 6, 5 जा, तो 5, 3 जा 15, 5, 2 जा 10, 5, 1 जा 5, minus, 10 से 3 बात, 3 4 जा 12, 3 3 जा 9, 3 3 जा 9, तो यह आगया, 3 by 30, sacrifice ratio, यह आगया, 1 by 30, sacrifice ratio, और यह आ रहा है, minus का 4 by 30, यानि sacrifice का minus, यानि sacrifice का उल्टा, उल्टा है, तो फिर यह sacrifice नहीं है, फिर यह क्या है, यह gaining ratio, तो हमने देखा, कि A और B ने, यह sacrifice किया है, है ना, और C ने क्या किया है, गेन किया है, C ने gain किया है, जित्ता A और B ने sacrifice किया है, उतना ही, C को क्या होगा, gain होगा, यह हमेशा बराबर होता है, क्यों, sacrifice और gain हमेशा क्या आएंगे, बराबर आएंगे, यह बात है, equal आएंगे, तो यह हमने निकाल लिया, इसका use जो है, तो हम करेंगे, goodwill के treatment के अंदर, सही है, कै कैसे, तो अब हम ले रहे हैं, treatment of goodwill and reserve, कि goodwill और reserve का क्या treatment करना है, तो देखो, goodwill का treatment तो क्या है, कि fix है, क्या भी उसको gain ratio, sacrifice ratio से क्या करना है, multiply करना है, reserve के बारे में, question में कुछ कहनी रखा है, तो reserve के बारे में, assumption ले रहा हूँ, not to be closed, यानि reserve को close नहीं करना है, यह मैं assumption ले रहा हूँ, क्यों question जो है, वो इस बारे में silent है, question कुछ बोल नहीं रहा है, तो मैं assumption ले रहा हूँ कि reserve को close नहीं करना है, ठीक है, A, B, और C, तीन partner है, और A का sacrifice था, 3 by 30, अपने last page पर culprit किया है, B का था, 1 by 30, और C का gain था, 4 by 30, यह gain था इसको multiply करना है, क्योंकि goodwill तो हमेशा ही यही treat होती है, reserve को close नहीं करना है, तो फिर reserve को debit तो करनी सकते हैं, तो फिर इसकी भी क्या करनी पड़ेगी, इसकी भी आपको adjustment entry करनी पड़ेगी, अच्छा आपन देखें एक बाज़रा, जन्ज़ों में किता रुपया है, 120, goodwill का रुपया कितना है, point number 5 में दे रखा है, 48,000, तो total किता हो गया, 1,68,000, सही है, तो इनको 1,68,000 से आप multiply कर दीजे, तो अब हमने इस calculation को solve किया, तो यह आपका answer आया, यह, सही है, यह gainer, gain है, तो जो rule है, वो अपने सीखा था, debit the gainer and credit the loser, तो C को debit करना है, तो entry बनेगी, C's capital account debit, 22,400, तो A और B loser है, A और B loser है, तो इनको credit करना पड़ेगा, 16,800 और 5,600 से, तो 2, A's capital, 16,800, अब दोनों equal हो गए है, narration लिख देंगे, being, adjustment, entry, meet, सही है, तो यह आपका treatment of goodwill ने रिजर्व भी हो गया, रिजर्व में अभी मैंने assumption लिया, not to be close, question silent था, आप यह भी assumption लेते हैं, to be close, उसका फिर treatment अलग हो जाता है, खेर मैंने अभी यह मान के किया है, देखते हैं, आगे क्या होता है, तो देखिए, next step पर इसका partner का capital account अपने को बनाना है, यह अपने तीन-तीन column दोन तरह बना लिये हैं, सबसे पहले partner capital में आता है buy balance BD, और capital के balance liability side में दे रखे हैं, A का है 3 lakh, B का है 1 lakh 50,000, और C का है 1 lakh, सही है? अच्छा, रिवरेशन का अपने profit निकाला था, देखो रिवरेशन अकॉंड में, वो profit था आपका, किता है था? 18,000, 12,000, and 6,000, यह अपने निकाला था, रिवरेशन का profit, यह रिवरेशन अकॉंड, और रिवरेशन अकॉंड में हमने यह profit निकाला था, 18, 12, and 6, वो हम यहां लियाए, ठीक है, सही है, वो अपन यहां लियाए, अब क्या करना है, अब हमें, treatment of goodwill वाली जो entry है, C debit हुए है, और A और B क्या हुए है, credit हुए है, C debit हुए है, 2200 से, तो C की debit side में, आप लिखेंगे, 2, A's capital, and 2, B's capital, C क्या हुए है, debit हुए है, कितना C debit हुए है, 22, 400, तो 16, 800, और 5, 600 लिख दो, 16, 800, और 5, 600, और A और B क्या हुए है, credit हुए है, तो A और B की credit side में क्या लिखेंगे, by C is capital, 16, 800, और 5, 600, तो यह अपने treatment of goodwill and reserve भी अपने कर दिया, ठीक है, यह अपन अपने assumption से कर रहे है, और कोई adjustment कोर्षय में देनी रखा है, that's why अब इसका total लगा दें, दोनों साइडों को balancing करना है, तो 3,00, plus 18, 3,18, 3,34, 800, यहाँ कुछ है नहीं, तो यहाँ balance निकल देगा, 2 balance CD, 3,34, 800, इसका 1,50, 12, 5,17, 600, तो 167, 600, और इसका है, एक लाग और एक लाग छे जार में से 16 और पांच 21, 21 और 22, 22, 46, यह आपका आ रहा है, 83,600, आपके दिमाग में आगा सर, अपने जो answer है, वो बुक से अलग क्यों आ रहे है, reason यह कि हमने reserve को यहाँ distribute नहीं किया, अपने assumption दूसरा लिया है, आप चाहो तो alternatively, यहाँ reserve का distribution अगर कर लोगे, तो answer बुक वाला भी आ जाएगा, buy reserve जो एक लाग बीज जार है, उसको old ratio में आपको माटना पड़ेगा, 3 to 2, 2 to 1, यह आपका हैगा 60, 40 and 20, तो अगर आप यह कर देंगे ना, तो फिर आपका बुक वाला अंसर भी आ जाएगा, पर मैंने reserve को not to close किया है, इसने इन्होंने to close किया, यह assumption है, तो अभी हम इससे कर रहे हैं, अगर आप इससे करेंगे तो बुक वाला अंसर आ जाएगा, सही है, तो यह भी सही आंसर है, कोई दिक्का दिया है, अब गवराएं निस्थीच के लिए, अब हम balance sheet बनाते हैं, balance sheet of new form, balance sheet of new form, यह आपकी library side है, यह उसके amount है, यह आपकी asset side है, यह उसके amount है, सही है, यह आपका balance sheet का format बन गया, ओके, अब पुरानी वाली balance sheet को देखते हुए, नई वाली balance sheet आपको बनानी है, सबसे पहले premises, और premises में आप देख रहे हैं, कि appreciate हुए 10% का point number 1 में लिखा था, तो 3 lakh की premises है, वो कित्थे की होगी, 330 की, stock को भी 10,000 बढ़ाना है, तो stock उपर था 120, तो 10 बढ़के कित्ता हो गया, 130, machine day 180 की थी, और point number 4 में लिखा था 5% कम करना है, तो 180 में से 9,000 लेस हो जाएगा, तो कितना बचेगा, 171, data आपके 250 थे, उसके अगेस्ट आपने provision for bedgers बना दिया था, कित्य रुपे का, 10,000 का, और bank में कोई change हुआ नहीं है, वो तो assets है, as it is कित्य रुपे, 20,000, labdys में आते हैं, और re-varnation में हमने लिखा था कि creditor को 15,000 पे कम कर देना है, तो creditor जो थे 2,00,000 थे, 15,000 कम हो जाएगे, तो कित्य हो जाएगे 185, जन्जव को अपने distribute नहीं किया है, close नहीं किया है, तो जन्जव में as it is 120 आएगे, और capital अब जो हमने capital account मनाया है, उससे जो balance ID निकले हैं, यह वाली capital आएगी है न, तो इनको लिखना है अपने को 3,34,800, A के लिए 3,34,800, B के लिए 1,67,600, और C के लिए 83,600, और कोई adjustment बचा नहीं है, अब balance sheet की दोनों side का total कर देंगे, और वो equal आना चीए, वो book वाला नहीं बैटेगा, क्योंकि book का जम्शन लग है, लेकिन हमारा भी answer सही मना जाएगा, हम total check कर लेए, तो दोनों side का जब हम total देखते हैं, इसका total करके, तो दोनों side का total बैटर है, 9,100,000, क्योंकि balance sheet की दोनों side का total equal आ रहा है, इसका मतलब आपका answer जो है, वो सही है, यह क्या रहा है, equal आपका answer एकदम सही है, ठीक है, मैंने आपको बता है, alternatively, यदि आप यहाँ, इस treatment of goodland reserve में यह assumption दूसरा ले लें, तो आप यह reserve का amount नहीं जोडेंगे, तो इस entry का amount change हो जाएंगे, entry तो यह होगी, c to a to b, entry का amount change हो जाएंगे, जिससे यह figure change हो जाएगा, हाँ, हम reserve को यहाँ distribute कर देंगे, तो फिर आपका book वाला answer भी आ जाएगा, book का answer जो दे रखा है, बलिशी का 8,91,000 दे रखा है, और अगर reserve को बांड देंगे, तो यह answer कित्ता आ जाएगा, 9,1,000 आ जाएगा, बाकि इस type के question, same number का आप example करेंगे, तो अच्छे practice हो जाएगी, ओके, thank you.